हाँ जी, तो क्या हाल है आपके? मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। आज की वीडियो सर्विस एंट्री को डेडिकेटेड है। सर्विस एंट्री में भी आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं एससीओ एंट्री के बारे में। आप सबको पता होगा सर्विस एंट्री आर्मी की बात करें तो तीन है, राइट? एसीसी, पीसीएसएल, एससीओ। तीनों की अपनी अलग अलग क्राइटेरिया है। नॉर्मली लोगों को पता नहीं होता कि किसमें क्या चीजें चाहिए होती है, किस तरीके से सिलेक्शन होता है, एसएसबी का क्या प्रोसेस रहता है। मैं आज आपको हर एक चीज को डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा। अगर आपको एफर्ट्स पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, सर्विस एंट्री में मतलब बेसिकली है क्या, जो भी बंदे सर्विसेज में है उनको मौका दिया जाता है कि अगर उनके अंदर कैपेबिलिटी है तो भाई वो भी एज ऑफिसर ज्वाइन कर सकते हैं। एसीसी एंट्री एक ऐसी एंट्री है जिसमें जो टेन्योर ऑफ सर्विस रिक्वायर्ड है वो केवल दो साल है, बट इसमें एक रिटन एग्जामिनेशन देना होता है। जो उस रिटन एग्जाम को पास करता है केवल वही एलिजिबल हो पाता है एसएसबी देने के लिए। वहीं पे पीसीएसएल एंड एससीओ एंट्री में कोई रिटन एग्जामिनेशन नहीं देना होता, आपको सीधा एसएसबी देना होता है, राइट। अच्छा, एसएसबी की टेंशन बिल्कुल मत लेना। एलडब्ल्यूएस एसएसबी ने पिछले छह से सात महीने में इंडिया में सबसे ज्यादा रिकमेंडेशन रेट दी है। आप कोई भी बंदा हमसे पढ़ के गया हो, चाहे सर्विस एंट्री हो, चाहे एनडीए सीडीएस, कोई भी हमसे पढ़ के गया हो, आप एक बार उससे फीडबैक पूछना। हम इंडिविजुअल अटेंशन पे काम करते हैं, हर एक बच्चे को हर एक टेक्निक का इंडिविजुअल फीडबैक मिलता है और एक competitive environment, English speaking, communication skill सब कुछ इंप्रूव होता है। तो एसएसबी तो टेंशन लेना मत आप, आप बस अभी ये जान लो कि एससीओ एंट्री है क्या। एससीओ एंट्री एक बात तो याद रखो, एक बड़ी एंट्री है, because साल में दो बार होती है, वैकेंसीज भी अच्छी खासी होती है, हर बार सौ वैकेंसी, लेकिन हर बार एक्चुअली सौ वैकेंसी निकलते नहीं है। सर्विसेज अपने हिसाब से रखती है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे सर्विसेज करती ही करती है, बट फिर भी सौ निकलेगी और साल में दो बार निकलेगी, कोई पब्लिक नोटिफिकेशन नहीं निकलती है। इसका जो ये मतलब डायरेक्टरेट्स के थ्रू, ब्रिगेड्स के थ्रू ही ये नोटिफिकेशन जारी होती है, तो आपको उन्हीं के थ्रू पता लगेगा, पब्लिक एज सच नहीं है। और जो नोटिफिकेशन का टाइम पीरियड होता है अप्रैल एंड जुलाई में होता है। बात आगे समझ में। और जो एसएसबी की डेट्स होती है वो जुलाई अगस्त में जो जनवरी का कोर्स होगा, और नवंबर दिसंबर में जो जुलाई का कोर्स होगा। साल में दो बार, दो बार नोटिफिकेशन, दो बार अप्रोक्सीमेटली एसएसबी की डेट्स। एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं। एलिजिबिलिटी आपकी एज 30 से 35 साल के बीच में होनी चाहिए और मिनिमम फाइव ईयर की सर्विस होगी। मैरिटल स्टेटस मैरिड अनमैरिड कुछ भी चल जाएगा। Qualification matric with one year diploma और अबव। इसके अलावा ट्रेनिंग अकेडमी जो आपकी होगी ओटीए गया में होगी, आठ वीक होगी एसी सेंटर पंचमढ़ी में जो है, और इसके अलावा एक साल की ट्रेनिंग होगी ओटीए गया में। और उसके बाद आपका सपना पूरा, आपको सीधा कमीशन कर दिया जाएगा। देखिए, सर्विस एंट्रीज में कुछ चीजें ऐसी होती है, सर्विस एंट्री में कभी भी इशू जो है ना वो ये नहीं आएगा कि वो प्रिपेयर करना चाहते हैं फीस का, फाइनेंशियल, ये सब कभी सर्विस एंट्री को नहीं आते।
सर्विस एंट्री के इशू होते हैं कि उनकी जो छुट्टियां हैं उन छुट्टियों में कोई राइट गाइडेंस देने वाला नहीं होता है। हमने L W S S S B में स्पेशल, मतलब हम थोड़ी सी रिस्पेक्ट मतलब जाहिर करना चाहते हैं आप लोगों के प्रति जो आप लोग हमारे लिए करते हैं। साफ सी बात है, आप लोग वहां पर है तो आज हम चांसेस हो रहे हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए अपने हर बैच में कुछ सीट सर्विस एंट्री के लिए रिजर्व रखते हैं। आप कभी भी आप फोन करोगे, ये बताओगे सर्विस एंट्री से हो, आपको बैचेस में जगह मिलेगी मिलेगी। आप नॉर्मली फोन कर लोगे, दो तीन महीने बाद का बैच आपको नॉर्मली मिलता है, because सारे बैचेस हमारे फुल चलते हैं, लिमिटेड सीट्स होती हैं, हर बच्चे पे इंडिविजुअल काम लिमिटेड सीट्स के साथ ही हो सकता है। लेकिन अगर आप सर्विस एंट्री से हो और आप बताओगे मैं सर्विस एंट्री से हूं, तो आपको कोई मना नहीं है। आपकी छुट्टी के हिसाब से, कम छुट्टियां है तो उसके हिसाब से we will try our level best to give you the best feedback. और सबको फीडबैक ही चाहिए होता है, उसके अलावा तो मतलब बेसिक्स तो सबको पता ही है, राइट। तो ये मुझे बताना था इसके बारे में, सर्विस एंट्रीज के बारे में। I hope कि आपको चीजें पसंद आई। पसंद आई तो आप प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई और किसी टाइप की डाउट आप हमें बताइए, हम उस पर वीडियो बना देंगे। और इसी को छोटा सा कंट्रीब्यूशन हमारी तरफ से समझ लीजिए टुवर्ड्स सर्विसेज। ठीक है जी, जय हिंद, जय भारत।